नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज हम आगे के MCQs सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं 141 से लेकर के। और इससे पहले भी हमारे सीरीज बहुत सारे वीडियोस MCQs के अपलोड हो चुके हैं इसी चैनल पर। चैनल पर पहली बार हैं आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन भी दबाइए। और अगर आपको MCQs के हमारे द्वारा तैयार किए गए बेहतरीन नोट्स अगर आपको चाहिए हैं तो डिस्क्रिप्शन पे आपको ईमेल आईडी मिलेगा, उस ईमेल आईडी पे आपको मेल करना है और हम हार्ड कॉपी आपके घर तक पहुंचाएंगे। तो अगर आपको चाहिए है कंपटीशन एग्जाम की तैयारी के लिए तो आप वो मंगवा सकते हैं। चलिए 141 क्वेश्चन यहाँ पर आप देख लेते हैं। Diacetyl monoxime thiosemicarbazide is method used for estimation of. तो थोड़ा बहुत आपको अंदाज़ा लग गया होगा और इसके ऊपर हमने कंप्लीट प्रैक्टिकल video हमारे मेन चैनल पर बनाया हुआ है, लैब टेक्नोलॉजिस्ट दिनेश पर, आप वो देख सकते हैं जा करके, और प्रैक्टिकल video है वो। यहाँ पर हम बात कर लेते हैं, इस सवाल की तरफ हम ध्यान देते हैं। सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पर जो ये मेथड का नाम दिया है, ठीक है, तो इसको शॉर्ट में हम डैम मेथड भी बोलते हैं, ठीक है, DAM। तो ये मेथड आप लोगों ने नाम सुना होगा, किसके लिए इस्तेमाल करते हैं। तो सीधे हम आंसर की तरफ चलते हैं, बाकी ऑप्शन हम देखेंगे, उस पर भी डिस्कस करेंगे। तो इसका आंसर आपका बी वाला हो जाता है, यूरिया के लिए, ठीक है। बाकी ऑप्शन जब आप देखेंगे बिल्कुल डिफरेंट है। कैल्शियम की अगर हम बात करेंगे तो कैल्शियम बिल्कुल डिफरेंट है। कैल्शियम आप जो हम टेस्ट परफॉर्म करते हैं, अब तो फुल्ली ऑटोमेटिक biochemistry एनालाइजर आ गए हैं, ठीक है, ऐसी नेजो थर्ड, ठीक है। उसके बाद यूरिया की हमने बात कर लिया। कोलेस्ट्रॉल टेस्ट की अगर हम बात करें तो कोलेस्ट्रॉल टेस्ट जो आपके टेस्ट लगते हैं ऑक्सीडेज परऑक्सीडेज मेथड से, और इसमें अगला ऑप्शन जो दिया है स्टार्च, ये तो बिल्कुल डिफरेंट था, जो कि इस मेथड में बिल्कुल भी यहाँ पर आ, सेट नहीं हो रहा है। तो स्टार्च जो आपके फूड आइटम्स हैं, ठीक है, आयोडीन टेस्ट, तो ये फूड आइटम्स के लिए जो स्टार्च टेस्ट इसमें परफॉर्म किया जाता है, तो ये बिल्कुल डिफरेंट था, तो ये ऑप्शन आने का सवाल ही नहीं था। कोलेस्ट्रॉल भी इसमें जो मेथड है उसमें नहीं था, और कैल्शियम भी नहीं था, तो बी वाला ऑप्शन जो करेक्ट ऑप्शन था यूरिया, ठीक है। तो आप ऐसे भी अंदाज़ा लगा सकते थे। बाकी सबके बारे में आपको पता होना चाहिए, हर एक टेस्ट का मेथड कौन सा होता है, कौन से मेथड के द्वारा कौन कौन से रिएजेंट इस्तेमाल करते हैं, उनके कंपोजिशंस क्या हैं, वो सारे चीज़ उनमें से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, इसलिए आपको ज़रूर पढ़िएगा, ठीक है। अगला सवाल यहाँ पर पूछा गया है, थोड़ा सा डिफरेंट है, false positive reaction in Benedict test. और बेनेडिक्ट टेस्ट किसके लिए परफॉर्म करते हैं ये आपको पता होना चाहिए। बेनेडिक्ट टेस्ट में रिएजेंट कौन सा इस्तेमाल करते हैं ये आपको पता होना चाहिए, कंपोजिशंस क्या क्या हैं इस बेनेडिक्ट रिएजेंट्स का, ठीक है, और किसके लिए परफॉर्म करते हैं वो भी आपको पता होना चाहिए। इसमें से सवाल पूछे जाते हैं तो वो मैं सवाल बना करके आपको दे रहा हूँ, ठीक है, समझ में आ गया तो वो आप लोग याद जरूर रखिएगा, वो सवाल आता है हर कंपटीशन एग्जाम में पूछे जाते हैं कई जगह पर, तो वो आप याद रखिए।
तो अब बेनेडिक्ट टेस्ट आप लोगों को पता चल गया कि यहाँ पर जो ग्लूकोज दिया हुआ है, शुगर, ठीक है, तो फॉल्स पॉजिटिव कब आएगा ये? तो ग्लूकोज है तो उसमें फॉल्स पॉजिटिव की चांसेस नहीं है, अगर ग्लूकोज है तो ग्लूकोज तो देगा ही। फॉल्स पॉजिटिव मतलब आ, किसी और वजह से अगर पॉजिटिव दे सकता है, और हम मान के चलिए कि नहीं भाई बेनेडिक्ट टेस्ट तो हमारा पॉजिटिव है, ठीक है, लेकिन वो किसी और कारण से पॉजिटिव आ रहा है, तो वो कौन सा कारण हो सकता है इन ऑप्शंस में से, ठीक है। तो ये ग्लूकोज तो हटा ही दीजिए। उसके बाद आपका दिया है एसीटोन, ठीक है। तो एसीटोन की अगर हम बात करें यहाँ पर, तो एसीटोन आपके कीटोन में आ जाते हैं, सिंपलेस्ट स्मॉलेस्ट कीटोन, ठीक है। तो ऐसा कुछ होगा जिसमें शुगर की मात्रा हो, वही पॉजिटिव दे सकता है। उसके बाद बिलीवर्डिन की अगर हम बात करें तो बिलीवर्डिन आपका पिगमेंट है, ठीक है, बाइल पिगमेंट जो आप, तो ये अलग ही हो जाते हैं ये तीनों ऑप्शन। अब हम आ जाते हैं ग्लूकुरोनिक एसिड में। तो ये क्या होता है, ये एक शुगर एसिड है। कौन सा एसिड है? शुगर एसिड, ठीक है, डिराइव्ड फ्रॉम ग्लूकोज। समझ में आ गया। तो ये वाला ऑप्शन जो है इसमें करेक्ट आएगा। कौन सा वाला? ए वाला, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट आ जाएगा, क्योंकि ये डिराइव्ड फ्रॉम ग्लूकोज है, इसलिए इसके कारण आपका जो बेनेडिक्ट टेस्ट है वो पॉजिटिव, फॉल्स पॉजिटिव देगा। समझ में आ गया। आगे सवाल हम चलते हैं 143 पर। The pathway which explain urea formation. Urea formation को कौन सा पाथवे इसमें एक्सप्लेन करता है? क्योंकि हर किसी का साइकिल होता है, साइकिल तो आप लोगों ने नाम सुना होगा, ठीक है, आप लोग ट्वेल्थ में भी पढ़े होंगे, बाकी biochemistry आप first year second year third year जब आप किए हैं BMLT DMLT, उसमें भी आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो यूरिया का फॉर्मेशन यहाँ पर कौन सा पाथवे एक्सप्लेन करके देता है? यहाँ पर चार पाथवे दिए हैं, H M P pathway, Cori cycle, उसके बाद क्रैप, उसके बाद ई एम पी, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन तो आप सभी लोगों को, अधिकतर लोगों को पता होगा, फिर भी नहीं पता तब भी हम सारे ऑप्शन डिस्कस करते हैं ताकि बाकी चीज़ें भी हमें मालूम चल सके। एक ऑप्शन में हम सारी चीज़ आपको डिस्क्राइब करके दे रहे हैं, ठीक है। तो हम एक एक करके चलते हैं, आंसर पहले बता देते हैं यूरिया फॉर्मेशन का। तो सी वाला ऑप्शन है, ठीक है, क्रेब साइकिल, आप लोगों ने नाम सुना होगा, ठीक। तो ये करेक्ट ऑप्शन है, इसको यूरिया साइकिल भी बोलते हैं। कौन सा साइकिल? Urea cycle. अब नाम से आ जाएगा तब तो आपको पता चल ही जाएगा, लेकिन दूसरा नाम भी इसका क्रैप है, तो इससे भी ऑप्शन आते हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक। अब हम बात कर लेते हैं H M P pathway. H M P pathway जो ये है, ठीक है, इसका फुल फॉर्म हम बता देते हैं आपको, हेक्सोस मोनोफॉस्फेट ठीक है, शंट। तो ये अल्टरनेटिव पाथवे है जो कि ग्लाइकोलाइसिस के लिए, ठीक। उसके बाद कॉरेस साइकिल जो है ये वाला, आप ये नाम से जाना जाता है लैक्टिक एसिड साइकिल, ये आप याद रखिएगा, ठीक है, नाम से स्पष्ट हो गया होगा। उसके बाद क्रेब साइकिल की हमने बात कर लिया, E M P Embden Meyerhof pathway, ठीक है, पूरा मैं फुल फॉर्म यहाँ पर नहीं लिख रहा हूँ अभी। तो ये जो आपके ग्लूकोज का जो मेटाबॉलिक होता है ग्लाइकोलाइसिस, ठीक है, जिसके थ्रू आपके एटीपी जनरेट होते हैं और N A D P, sorry N A D H, ठीक है, तो इसके लिए ई एम पी पाथवे। सारे पाथवे आपको समझ में आ गए, डिटेल एक्सप्लेन हम नहीं कर रहे हैं ज़्यादा, केवल शॉर्ट में आपको जानकारी दे रहे हैं। बाकी डिटेल में आपको पढ़ना है तो आप थ्योरी क्लास पढ़िए, उसमें ज़्यादा डिटेल में समझ में आ जाएगा। आंसर आपको मालूम चल गया, ठीक है। उसके बाद 144 पर चलते हैं। Explain for sorry example for an anti tuberculous drugs. अब ये क्वेश्चन आप बोलोगे कि सर ये तो सिलेबस में हमारे है नहीं, नहीं ऐसा नहीं है। जब आप बैक्टीरिया पढ़ते हैं, माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, ठीक है, तो वहाँ पर आ, आप ये सारी चीज़ें वहाँ पर पढ़ाया जाता है, ठीक है। तो ये आप नहीं बोल सकते कि हमारे सिलेबस से बाहर का है, आपको ये चीज़ पता होना चाहिए। और जब आप प्रैक्टिकली वर्क करते हैं टीबी वाले डिपार्टमेंट में, Microbiology डिपार्टमेंट में, तो वहाँ पर मेडिसिन जो आप डॉट्स के मेडिसिन दिए जाते हैं उसके साथ साथ एंटी ट्यूबरकुलस ड्रग्स भी दिए जाते हैं, वो सारी चीज़ आप लोगों को मालूम होगा। तो इसके अंतर्गत कौन कौन से ड्रग्स आते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, फिर हम डिस्कस करेंगे। आइसोनियाजाइड, उसके बाद अब आंसर तो आपको पता चल ही गया होगा, ठीक है। उसके अलावा भी आते हैं, वो अगर ऑप्शन में अगर आपको आ गया तो ये चीज़ पता होना चाहिए, ठीक है। रिफैम्पिन, उसके बाद पायराजिनामाइड और एथेम्बिटॉल, ये सारे के सारे आपके एंटी ट्यूबरकुलस ड्रग्स कहलाते हैं, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, अगर कभी एग्जाम में पूछेगा तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। बाकी ये जो ड्रग्स है ये इस्तेमाल में ज़्यादा ड्रग्स के बारे में पता नहीं है, फिर भी थोड़ा कुछ आपको आइडिया लगा देते हैं। ये पेन और फीवर के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। और इसके अलावा ये जो ड्रग्स है ये आपके चिकन पॉक्स और हर्पस वगैरह के लिए, पेनिसिलिन के बारे में आपको पता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए। बाकी इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा आप लोगों को पता चल गया, डी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ठीक। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। 145 एल्डोस्टेरोन इज प्रोड्यूस्ड बाय, ये आप एनाटॉमी में पढ़ते हैं, ठीक है। सारे ग्लैंड्स और हार्मोन के बारे में डिटेल जानकारी आप आपके एनाटॉमिकल जो भी लेक्चर्स होते हैं उनमें आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन जो दिया है पैंक्रियास, तो पैंक्रियास भैया क्या सीक्रेट करता है, इंसुलिन, ठीक है, और ग्लूकागॉन।
इसके अलावा पिट्यूटरी की अगर बात करें तो पिट्यूटरी का तो पूरा सीरीज है, ठीक है, जो कि आपके ए सी टी एच मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ताकि आपको याद रहे, ठीक है, टी एस एच, इसके अलावा एल एच, उसके अलावा एफ एस एच, उसके अलावा पी आर एल, ठीक है, जी एच, ये फुल फॉर्म इनका सबका पता होना चाहिए आपको, ठीक है, एम एस एच अभी यहाँ पर मैं बता नहीं रहा हूँ आपको, लेकिन इन सबका फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, इनके फंक्शन क्या होते हैं, कहीं से भी कोई सा भी सवाल पूछ लेता है, क्योंकि हार्मोन ग्लैंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मास्टर ग्लैंड तो आपको पता होना ही चाहिए। उसके अलावा एड्रीनल, अब ये जो एड्रीनल है ये आपका करेक्ट ऑप्शन है जो कि एल्डोस्टेरोन के लिए, ठीक है, ये वाला ऑप्शन, तो सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। थायराइड, थायराइड के बारे में तो आपको पता है टी थ्री टी फोर, ठीक। तो ये कुछ सवाल थे इसमें वन फोर्टी फाइव तक। आगे भी कंटिन्यू बहुत लंबा सीरीज चलने वाला है, तो हमारे साथ जुड़े रहिए, तब आपको कंपटीशन एग्जाम की तैयारी भी होता रहेगा और इसी तरीके से हम एक्सप्लेन करके देंगे। तो ऐसे जब आप पढ़ेंगे अच्छे से तो आपका कंपटीशन एग्जाम आसानी से निकल जाएगा गवर्नमेंट एग्जाम के लिए। तो इसी तरीके से आप चैनल पर बने रहिए, सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन दबा के रखिए ताकि नो वीडियो आए तो आपको मालूम चल जाए जल्दी से जल्दी। और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए, और चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब तो करके ही रखिए। Thank you so much.